आज हम देख रहे हैं पूरे भारतवर्ष के अंदर जिन उम्मीदों के साथ, जिस भाव के साथ लोग आज से दस साल पहले भारतीय जनता पार्टी को लेकर के आए, Congress को विपक्ष में बिठाने का काम किया, आज हर वर्ग अपने आप को ये महसूस करता है कि इन दस वर्षों में जो हमारे सपने थे वो पूरे नहीं हुए। न सपने आज़ादी से लेकर के दस साल पहले तक पूरे हुए और ना इन दस सालों में पूरे हुए। तो अब एक नए विकल्प की आवश्यकता है। सत्ता और विपक्ष जो आज है उसको दरकिनार करते हुए एक नया अल्टरनेट इस देश को चाहिए और वो आम आदमी पार्टी अरविंद केजरीवाल जी के नेतृत्व में देने में सक्षम है। इसलिए हरियाणा के अंदर हम बदलाव यात्रा शुरू कर रहे हैं। पंद्रह दिसंबर से शुरू होकर के और चौबीस दिसंबर तक ये यात्रा चलेगी। चार जगह से ये चलेगी, चार जगहों पे इसका समापन होगा। अलग अलग ज़िले में चार अलग अलग जो लीडर हैं और एक पूरा समूह इसमें चलेगा और रात्रि विश्राम भी होगा। ट्रैक्टर, ट्रॉली, पैदल, छोटा हाथी, बैलगाड़ी, घोड़ा, गधे के अलावा गधे पे तो जनता उनको बिठाएगी इस पे, बाकी और जो भी कम्युनिकेशन का साधन है उस पे बैठ करके पैदल चल करके हम लोगों से अपना संवाद स्थापित करेंगे और कैसे इस देश को मिलकर के हम आगे लेकर के जाएं, कैसे इस हरियाणा को आज जो एक गलत डायरेक्शन में लोग लेकर के गए उससे हम एक सही दिशा में लेकर के आए, वो हमारा सबका संकल्प है और उसके ऊपर काम करेंगे। नब्बे की नब्बे विधानसभा में जाएंगे, दस की दस लोकसभा में जाएंगे और आम आदमी पार्टी पूरी मजबूती के साथ ज़मीनी स्तर पर आज तैयार है। संगठन हमारा गांव-गांव में बन गया है, हमारे सम्मान समारोह चल रहे हैं जो हमने नया संगठन बनाया और पूरी ऊर्जा के साथ मैं उन साथियों को भी आह्वान करूंगा जो राजनीति से आज विमुख हैं, जो ये समझते हैं कि भाई राजनीति गंदी हो गई है, राजनीति में अच्छे लोग नहीं आते, तो वो आकर के लीडरशिप रोल है। यही आम आदमी एक बड़ा प्लेटफॉर्म उन साथियों को देने का काम करेगी और इस यात्रा के दौरान हम वैसे लोगों से भी संपर्क करेंगे।
यात्रा निकाल रहे हो तो विधानसभा चुनाव में गठबंधन होगा Congress से?
नहीं, विधानसभा चुनाव में कोई गठबंधन नहीं होगा। नब्बे की नब्बे सीटों के ऊपर आम आदमी लड़ेगी और हो सकता है लोकसभा विधानसभा एक साथ भी हो जाए, जैसी चर्चाएं चल रही हैं। तो आम आदमी पार्टी लोकसभा तक तो इंडिया गठबंधन है, लेकिन उसके बाद हम सक्षम हैं पूरे, हम उसी तरीके से काम कर रहे हैं ताकि भविष्य में हरियाणा के अंदर आम आदमी पार्टी की सरकार बने। और जैसे पंजाब और दिल्ली के लोगों ने बिल्कुल एक सुनामी चलाया आम आदमी के पक्ष में, जो गंदगी थी उसको मजबूत झाड़ू से उठा करके साफ कर दिया, वैसा ही जमीन पर जो करंट है वो अभी आम आदमी पार्टी के लिए हरियाणा में दिखता है।
लेकिन सर जो पांच क्षेत्रों में चुनाव है वहाँ पे आम आदमी।
पार्टी वैसी हासिल नहीं कर पाई जैसी सोची।
वहाँ तो Congress ने धोखा दे दिया। वो पहले काम गठबंधन करेंगे, फिर पार्टी नेतृत्व से बात करी, पार्टी नेतृत्व ने कहा कि बहुत अच्छी बात है, लेकिन उसके बाद वो पलट गए। तो ऐसे में आम आदमी पार्टी वोटों का विभाजन नहीं चाहती थी, जिसकी वजह से पहले ही विड्रॉ आम आदमी पार्टी ने कर लिया। लेकिन अब हरियाणा की जहाँ तक बात है, हरियाणा और जहाँ भी लोकसभा के आगे चुनाव होंगे, पूरी मजबूती से आम आदमी पार्टी लड़ेगी।